Welcome to Doctor N Y R YouTube channel. आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, उसका नाम है बायोमॉलिक्यूल्स, क्लास अलेवेंथ के बायोलॉजी का है। Please take a screenshot. तो अगर हम देखेंगे ना, लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो एलिमेंट सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं, अगर हम ह्यूमन बॉडी या कोई भी लिविंग मतलब जो होते हैं थिंग्स होते हैं, अगर हम उनको कंसिडर करेंगे तो उसमें जो एलिमेंट्स फोर जो होते हैं लगभग निन्यानवे परसेंट वो प्रेजेंट होते हैं। ये कौन कौन से होते हैं? हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, कार्बन हो गया और नाइट्रोजन होते हैं। तो ये जो चार जो होते हैं, ये चारों जो डिफरेंट प्रोपोर्शंस में जब ये कंबाइन हो जाएंगे ना, ये जो मॉलिक्यूल्स बनाते हैं उनको बोलते हैं बायोमॉलिक्यूल्स, ठीक है ना। बायोमॉलिक्यूल्स का मतलब क्या होता है? Molecules of life. Bio means क्या होता है? लिविंग मॉलिक्यूल्स, मतलब लिविंग मॉलिक्यूल्स जो लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है, चाहे वो बैक्टीरिया हो या प्लांट हो, एनिमल हो या ह्यूमन हो, जो उनमें मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं उनको बोलते हैं बायोमॉलिक्यूल्स। कभी कभी क्या होते हैं, जब हम केमिकल मतलब लेबॉर्ट्रीज में बनाते हैं ना मॉलिक्यूल्स, लेबॉर्ट्री में उनको सीधे मॉलिक्यूल्स बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लिविंग सोर्स से ही वो होते हैं ना, तो इन्हीं इनको बोलते हैं बायो बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स, ठीक है ना। <clears throat> तो ये जो बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स जो होते हैं ना, अगर हम इनका बेसिक स्ट्रक्चर देखें कौन कौन सा एलिमेंट होता है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, यही कंबाइन उधर इधर मतलब आगे पीछे होके कि डिफरेंट प्रोपोर्शंस में जब ये बनाएंगे तो यही जो होते हैं ना बायोमॉलिक्यूल्स बना देते हैं। तो बायोमॉलिक्यूल्स क्या होते हैं? ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं जो प्रेजेंट किन में होते हैं? लिविंग ऑर्गेनिज्म। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, माइक्रोब जो भी होता है, प्लांट हो गया, ह्यूमन हो गया, तो उन्हीं को बोलते हैं, उसी को बोलते हैं बायोमॉलिक्यूल्स। जब हम बायोमॉलिक्यूल्स की स्टडी करते हैं ना, बायोमॉलिक्यूल्स को जब हम पढ़ते हैं जिस ब्रांच में है, जैसे हमने पढ़ा था morphology, structure of external features, anatomy मतलब स्टडी ऑफ इंटरनल फीचर्स, जब हम बायोमॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ते हैं तो उसको बोलते हैं बायोकेमिस्ट्री, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो होता है, तो ये जो लार्ज मॉलिक्यूल्स भी होते हैं और स्मॉल मॉलिक्यूल्स भी होते हैं, मतलब जो बायोमॉलिक्यूल्स जो होते हैं ये लार्ज भी होते हैं और स्मॉल भी होते हैं। जो लार्ज होते हैं इनको बोलते हैं मैक्रो बायोमॉलिक्यूल्स, मैक्रो मीन्स बड़े, मैक्रो बायोमॉलिक्यूल्स, और जो स्मॉल होते हैं इनको बोलते हैं माइक्रो बायोमॉलिक्यूल्स, ठीक है ना। तो अगर हम एग्जांपल देखेंगे मैक्रो में कौन कौन से आते हैं, प्रोटीन्स आते हैं, न्यूक्लिक एसिड्स आते हैं, इनको हमें आगे वीडियोस में पढ़ना है, पॉलीसेकेराइड्स, लाइपिड्स, तो ये इसमें आते हैं किसमें, लार्ज मॉलिक्यूल्स में। तो अगर हम स्मॉल मॉलिक्यूल्स में देखेंगे कौन कौन से होते हैं, या हम बोलेंगे माइक्रो बायो माइक्रो मॉलिक्यूल्स में हम देखेंगे फैटी एसिड्स हो गए, एमाइनो एसिड्स होंगे, ये किस किस में आएंगे, बायो बायो माइक्रो मॉलिक्यूल्स। इसके बाद हम इम्पॉर्टेंट टॉपिक है analysis of chemical compounds. Chemical compounds में क्या रहेगा, बायोमॉलिक्यूल्स की, ठीक है ना, बायोमॉलिक्यूल्स, ठीक है ना। इनका एनालिसिस हम कैसे करेंगे एक टिश्यू में, अगर कोई टिश्यू लिविंग ऑर्गेनिज्म को उसमें कैसे बताएंगे ये चीज़ें ये, तो ये हम क्या करेंगे, इसमें एक टिश्यू लेंगे, मतलब सैंपल लेंगे टिश्यू का, लीफ ही लेंगे यहाँ पे, लीवर हम ज़्यादा इसमें कंसिडर नहीं करेंगे, उसका प्रोसेस बड़ा होता है। तो इसको क्या करेंगे, लीफ हो गए ना इस तरीके को, तो इसको हमने एज ए सैंपल लिया। तो इसको हम एक मोटर एंड पेस्टल में डालेंगे। ये जो होता है ना, इसको बोलते हैं पेस्टल। ये जो होता है जिसमें हम वो कूटते हैं ना कुछ मतलब मसाले वसाले घर में, इसको बोलते हैं मोटर। तो हम क्या करेंगे, इस लीफ को इसमें डालेंगे, उसके साथ साथ में क्या डालेंगे, ट्राइक्लोरो ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड। ये ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड जब इसमें डालेंगे, इसको क्रश करेंगे, ठीक है ना, ऐसे ऐसे इस पेस्टल से इसको क्रश करेंगे। तो इससे क्या होता है, पत्ता जो होता है ना छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएगा, लेकिन जो अंदर की इसकी जो अंदर की बॉन्डिंग होती है ना वो नहीं टूटती है। तो वो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड डालना पड़ेगा। ये जो प्रोटीन से बॉन्डिंग होती है वो ब्रेक ब्रेक करने में हेल्प कर देता है। तो उसके बाद जो दूसरा स्टेप होगा, हम क्या करेंगे, एक स्लरी बनती है ना, यहाँ पे हमें बनेगी एक स्लरी टाइप का, <clears throat> यहाँ पे हमें एक पेस्ट बनेगा जब हम उसको अच्छे से क्रश करेंगे। तो ये स्लरी को हम लेंगे तो छन्नी लेंगे, स्ट्रेन स्ट्रेनर जो होती है घर में जिसमें हम छान चाय छान लेते हैं, उसी को बोलते हैं स्ट्रेनर। तो इसमें हम डालेंगे तो जो मतलब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक सेपरेशन करेंगे, जो बड़े बड़े पत्ते के जो टुकड़े होंगे वो बाहर निकलेंगे और नीचे एक हमें एक मतलब नया सा फिल्ट्रेट मिलेगा। तो इसमें क्या होगा, जब हम इसमें बीकर लेंगे ना, दो दो तरह के मॉलिक्यूल्स हमें मिलेंगे, दो तरह की चीज़ें हमें मिलेंगी। एक होगा एसिड इनसॉल्युबल पूल, दूसरा जो होता है एसिड सॉल्युबल पूल। तो ये जब हम किसके थ्रू करेंगे इसको, मतलब जब हमने इस मिक्सचर मिक्सचर को स्ट्रेन किया, कभी कभी कॉटन क्लॉथ भी यूज़ करते हैं इसकी जगह पे, कभी कभी हम चीज़ क्लॉथ भी यूज़ करते हैं, ठीक है ना। ये क्लॉथ होते हैं जिससे हम इसको स्ट्रेन करेंगे। तो दो तरह के हमें मिल गए, एक हो गया एसिड सॉल्युबल पूल, दूसरा हो गया एसिड इनसॉल्युबल पूल। ये जो एसिड इनसॉल्युबल पूल जो होता है ना, इसमें मेनली क्या होता है, बायो माइक्रो मॉलिक्यूल्स, ठीक है ना।
<clears throat> Bio micro molecules. और इसमें जो होता है एसिड इनसॉल्युबल पूल में क्या रहेगा, बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स। तो अगर हम देखेंगे इसमें जो चीज़ें थे उनका जो मॉलिक्यूलर वेट जो होता है, मॉलिक्यूलर वेट को एम डब्ल्यू से लिखते हैं, लगभग एटीन से लेके eight hundred D A. D A का मतलब क्या होता है, डाल्टन। तो कौन कौन होगा इस एसिड सॉल्युबल पूल में, एमाइनो एसिड्स होंगे, स्मॉल शुगर्स होंगे और न्यूक्लियोटाइड्स होंगे। लेकिन जब हम दूसरे पूल में देखेंगे, इनसॉल्युबल पूल में, ये वाले में, इस वाले में पूल, तो इसमें कौन कौन सा रहेगा, macro bio bio macro molecules. तो इसमें जो लगभग इनका मॉलिक्यूलर वेट कहाँ से स्टार्ट होगा, आठ सौ से लेके टेन थाउजेंड डाल्टन। इसमें कौन कौन सा होगा, प्रोटीन्स होगा, न्यूक्लिक एसिड एंड पॉलीसैकेराइड्स और लिपिड्स होंगे। तो इस तरीके से हमने क्या किया है, दोनों जो होते हैं बायोमॉलिक्यूलर्स जो होते हैं, माइक्रो मॉलिक्यूलर्स भी और मैक्रो मॉलिक्यूलर्स को हमने सेपरेट किया है। लेकिन यहाँ पे जो चीज़ जो होती है ना, एक मतलब सेल में जो होते हैं ना, कभी कभी क्या होते हैं, इनऑर्गेनिक सबस्टेंसेस भी प्रेजेंट होते हैं। तो इनऑर्गेनिक सबस्टेंसेस को हम क्या करना पड़ेगा, उनको भी, इनकी भी एनालिसिस करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो उनको किस तरीके से हम एनालिसिस करेंगे, कुछ मेथड्स होते हैं जिनको बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव एक्सपेरिमेंट्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से हम इनऑर्गेनिक एनालिसिस करते हैं, इनऑर्गेनिक सबस्टेंसेस के एनालिसिस करते हैं, डिस्ट्रक्टिव एक्सपेरिमेंट्स। डिस्ट्रक्टिव एक्सपेरिमेंट्स क्यों बोलते हैं, डिस्ट्रक्टिव मतलब तबाह करना होता है, मतलब कोई चीज़ को हम जब एक्सपेरिमेंट में यहाँ पे लाते हैं उसको वो मतलब तबाही कर देते हैं, हम देखते हैं आगे उसको कैसे वो मतलब डिस्ट्रॉय हो जाता है। हम एक लिविंग टिश्यू लेंगे, ठीक है ना, उसको वे करेंगे, जैसे हम पत्ता ले लेंगे एक पेड़ से, उस टाइम पे उसको वे करेंगे ना, उसी टाइम पे जो उसका वेट आएगा तो उसको बोलते हैं फ्रेश वेट। मतलब मैंने एक पत्ता ले लिया, मैंने उसको वेट किया है, वे किया है बैलेंस पे, बैलेंस पे डाला, जो वेट आया, मतलब सपोज इसका वन ग्राम वेट आया तो ये फ्रेश वेट आया, ठीक है ना, इसको बोलते हैं फ्रेश वेट, ठीक है ना। तो फ्रेश वेट क्या होता है, जिस टाइम पे हमने टिश्यू ले लिया है तो उस टाइम पे जो मतलब जो वेट ऑब्टेन हमने किया है, that weight of the living tissue is known as fresh weight. उसके बाद हम उस टिश्यू को क्या करेंगे, लीफ को क्या करेंगे, हम ड्राई करेंगे, ठीक है ना। या तो हम सन ड्राई करेंगे या ओवन में भी डाल सकते हैं, या हम मतलब दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। ड्राइंग तो बहुत सारे मेथड्स होते हैं। जब हम इसको ड्राई करते हैं ना, तो इससे क्या हो जाएगा, जो भी पानी होगा ना इस फ्रेश वेट, इस पत्ते में जो हमने लिया था फ्रेश वेट, वो पूरा पानी निकल जाएगा, ठीक है ना, वो इवापोरेट हो जाएगा सन से या कोई माइक्रोवेव की हीट से।
तो ये पत्ता जो है ना ड्राई हो जाएगा। तो इस टाइम पे जो मतलब हम फिर से वेट करेंगे इसका वाटर, मतलब जब हमने ड्राई किया उस टाइम पे फिर से वे करना है। तो जब वेट करेंगे हम इस टाइम पे तो वो वेट जो आएगा ना वो कम ही आएगा, क्योंकि पानी चला जाए चला गया ना, पूरा सूख गया है, तो वो लगभग एक ग्राम अगर यहाँ पे होगा तो वो पॉइंट फाइव होगा, ठीक है ना। तो ये क्या होगा इसका ड्राई वेट, ठीक है ना। ड्राई वेट भी कर लिया, फ्रेश वेट भी कर लिया हमने, ड्राई वेट भी कर लिया। इसके बाद जो टिश्यू होगा ना, हमने ड्राई वेट के बाद क्या करना है, इसको बर्न करना है, जलाना है। तो जितने भी बायोमोलिक्यूल्स इसमें थे, जैसे यहाँ पे माइक्रो या मैक्रो थे, बर्न करने पे क्या माइक्रोवेव या किसी ओवन में डालेंगे हम, वो जो टिश्यू ड्राई करने के बाद तो वो क्या हो जाएंगे, बायोमोलिक्यूल्स पूरे जो है ना जल जाएंगे या ऑक्सीडाइज हो जाएंगे। तो नीचे जो रहेगा वो ऐश रहेगा। जो ऐश रहते हैं ना उसमें क्या होते हैं, उसी में इनऑर्गेनिक सबस्टेंसेस होते हैं। क्या रहेंगे उसमें, इनऑर्गेनिक सबस्टेंस, मतलब फॉर एग्जांपल मैग्नीशियम या कैल्शियम। मतलब जो ऐश हमें लास्ट में रहेगा वो रहेगा इनऑर्गेनिक सबस्टेंस, और जो बायोमोलिक्यूल्स इसमें थे चाहे वो माइक्रो हो या मैक्रो हो, वो क्या हो जाएगा, वो ऑक्सीडाइज हो जाएंगे। तो इस तरीके से इस मेथड से हमने क्या किया है, इनऑर्गेनिक सबस्टेंसेस को भी हमने सेपरेट किया है, आइसोलेट किया है, यानी कि एनालिसिस हमने किया है। तो लास्ट में यहाँ पे हमने डिस्ट्रॉय ही किया है ना, पूरा जला दिया, पहले सुखा दिया, पहले जला दिया, फिर जला दिया लास्ट में। तो इसलिए इसको बोलते हैं एक्सपेरिमेंट, इसको बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव मेथड्स, ठीक है ना। <clears throat> अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। Thank you very much.